सलमान खान की एक film आने वाली है, कभी ईद कभी दिवाली। चर्चा में तो ये film वैसे नहीं है, चर्चा में राधे film है, लेकिन अब कभी ईद कभी दिवाली का नाम आया है सामने। वैसे बता दूं कि सलमान खान की पांच फिल्में एक कतार से बन करके खड़ी हैं, उनको रिलीज करना है और बारी-बारी से उन फिल्मों को रिलीज किया जाएगा। लेकिन ये जो कभी ईद कभी दिवाली, इस film की आज मैं बात करूं तो इस film का टाइटल को चेंज कर दिया गया है, इसका नाम ही बदल दिया गया है और इसका अब नया नाम भाईजान रखा गया है। समझ सकते हैं आप, ये भाईजान अपने आप को दिखाना है कि मैं बादशाह हूँ, मैं बॉस हूँ, मैं सब कुछ हूँ, इस दुनिया को मैं चलाता हूँ, इसलिए भाईजान, भाईजान मतलब सबकी मैं रक्षा करने वाला, सबकी मदद करने वाला। ये लोग बॉलीवुड इंडस्ट्रीज में अपने आप को ऐसे स्थापित कर चुके हैं और उसके बाद ऐसे शो कर रहे हैं, ऐसे दिखा रहे हैं अपने आप को कि इनके बिना बॉलीवुड ही नहीं है, ये भगवान बन चुके हैं। और सिर्फ सलमान खान ही नहीं, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं, सारे खान बंधु हैं, जो ये अपने आप को ऐसा एक बृहद रूप बताते हैं कि इनके बिना कुछ हो ही नहीं सकता है। ये दुनिया के सबसे बड़े आदमी हैं, ये जिधर निकल जाएंगे उधर ही हज़ारों की भीड़ इनके पीछे चलती है। इनको लोगों ने भगवान बना दिया है। और कभी-कभी देखिए, इतना बड़ा कोरोना का संकट चल रहा है, बाहर के प्लेयर्स, क्रिकेट के प्लेयर्स इंडिया को मदद कर रहे हैं। इंडिया को मदद की वैसे बहुत ज़रूरत नहीं है, लेकिन डोनेशन देना कोई दिक्कत नहीं है। उन लोगों ने कोविड के लिए डोनेशन दिया और ये इंडियन, ये भाईजान, बादशाह, बापू, पता नहीं क्या-क्या इनके नाम हैं बॉलीवुड के अंदर, और ये लोग आज तक एक पैसे न तो ये कहीं डोनेशन देते हैं, न किसी की मदद करते हैं। अरबों रुपए कमा रखे हैं भारत के लोगों से ही। भारत के लोगों में भगवान बने हुए हैं ये, यहीं के लोगों से अपने पैसे बनाते हैं और फिर उस पैसे को अपने मौज मस्ती, अपने इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ करते हैं। जब भी भारत संकट में आता है ये कहीं नहीं दिखते हैं, ये तो भारत छोड़ के निकल जाते हैं। और अभी जो ये संकट है, कोविड का संकट, इसमें बाहर के लोग तरह-तरह से अपने हिसाब से मदद कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक दिखावटी के लिए कुछ हज़ार दो हज़ार पैकेट बनवाए खाने का और उसको फिर ट्रैक्टर पे लोड करवाया, टांगे पे लोड करवाया और वहाँ पे वीडियो शूट हुआ कि हम तो कोविड के लोगों की मदद कर रहे हैं। हज़ार दो हज़ार पैकेट, पाँच हज़ार पैकेट क्या खर्चा आएगा, एक लाख रुपए खर्चा आएगा। अरबों रुपए आपने भारत के जनता से बनाया, अरबों रुपए आपने भारत की जनता को बेवकूफ़ बन करके बनाया, और जब मदद की बारी आती है तो दो चार हज़ार पैकेट खाने का भिजवा के फ़ोटो शूट करके और दिखाते हैं। और इनकी film, मैं तो ये कहूँगा, कि इनकी film को रिस्पॉन्स आप लोग मत दीजिए। इनकी जितनी भी फिल्में बनती हैं इन सारे भाईजानों की, अपना दिखाइए कि इनकी ये चीज़ें सामने आनी चाहिए कि जिस भारत की जनता के पैसे को तुम खा करके आज राजा बने हुए हो, उसी भारत की जनता ने तुम्हें सड़कों पर ला करके पटक दिया है। इस चीज़ को दिखाना ज़रूरी है और ये दिखाना पड़ेगा। जय हिंद।